तो हेलो गाइस वेलकम कैसे हो आप लोग? तो welcome to our new updated and exciting video. तो आज हम हमारे वीडियो में बात करने जा रहे हैं हमारे bsc agriculture का जो न्यू शेड्यूल लॉन्च किया गया है रिसेंटली उसके बारे में। जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि आपको बीएससी के एग्री की admission शुरू हो गई है, लेकिन बहुत सारे बंदों का वही क्वेश्चन था कि सर साइट तो ओपन ही नहीं हो रहे, ग्लिचेज हो रहे, क्या करें क्या करें। तो उनके लिए बता दूँ कि हमारी CET ने उसके जो रिवाइज डेट है, एक नई डेट्स है वो इशू कर दी है। उसी के साथ हम ये भी देखेंगे कि हमारे को कौन से college ऐड करने चाहिए, कब करने चाहिए, कैसे करते हैं, वही सब हम इस वीडियो में देखेंगे कि आप अगर college भरना, preference भरना है आपको bsc agriculture के लिए तो किस प्रकार से आप भरना चाहिए, क्या क्या एक टिप्स एंड ट्रिक्स है, कैसे आप गवर्नमेंट college इजीली ले सकते हैं, कौन कौन ले सकता है, किसको कौन सा college ऐड करना चाहिए। तो इन सब बातों पे आज हम इस वीडियो में गौर करने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाली है। फिर से आपको एक मैं वार्निंग दे देता हूँ, अगर आपको वीडियो देखना है तो पूरा ही देखना पड़ेगा, नहीं तो आप अभी के अभी इसको छोड़ के जा सकते हो, क्योंकि इसमें से बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपने अगर मिस कर दिए और फिर बाद में पछताओगे। तो गाइज़ आपके जो भी डाउट्स हैं एंड क्वेरीज है हमारे preference के भरने के लिए कि जैसे कि कौन सा चाहिए, कौन सा preference नहीं भरना चाहिए, कौन से सीक्वेंस में भरना चाहिए, वो सब मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, ये साथ में आपको कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा, या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स के अलावा मैं आपको कुछ ऐसे मेरे खुद के एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए उससे पहले हम देखते हैं हमारा जो रिवाइज शेड्यूल है वो क्या है। तो आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे हमारे येलो एक हाईलाइटेड पॉइंट है वहाँ पे इसके लिए schedule for centralised admission process, जिसे हम schedule for CAP for agriculture UG graduate year academic year twenty twenty one. तो इसके जैसे आपको पता था पहला जो था वो हमारा नौ से लेके तो ग्यारह तक था, बारह तक था शायद, लेकिन आप जो देख रहा है आप देख सकते हो यहाँ पे नौ बारह दो हज़ार बीस से लेके last date of submitting the application form along with uploaded scan copies of the necessary document on website ये सोलह बारह दो हज़ार बीस तक हो गया है। उसके साथ अगर आप थोड़ा सा और नीचे आओगे तो आपके जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है वो आपको बीस तक आ जाएंगे, बीस बारह तक। तो फिर से मैं कह रहा हूँ प्रोविजनल मेरिट लिस्ट मतलब ऐसी लिस्ट होती है जहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका मेरिट रैंक क्या होने वाला है, और एक ट्रायल बेसिस पे लिस्ट रहती है, क्योंकि इसके बाद ही आपको एक ग्रीवेंस लिस्ट भी आती है। यहाँ पे देख सकते हो period of receipt of online grievance, मतलब जिनके जिन <clears throat> के भी डॉक्यूमेंट्स में कुछ ग्लिचेस होंगे या फिर कुछ जिनके फॉर्म में कुछ ना कुछ गड़बड़ी होंगी, वो ग्रीवेंस पीरियड में अपने फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं। और अगर उनका सब ठीक हो गया तो आ, तो उनका नाम यहाँ पे display of list grievance considered चौबीस बारह की इसमें आएगा, और जो फाइनल मेरिट लिस्ट आपको पच्चीस को आएंगे। कहने का मतलब ये है जो हमारी मेरिट लिस्ट है, हमारी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है, अगर आपका रैंक सपोज इसमें आया डेढ़ हज़ार, तो आपके बहुत सारे चांसेस है कि आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका जो रैंक है डेढ़ हज़ार, वो डेढ़ हज़ार से दो हज़ार तक जाने की पूरी पूरी संभावना है। इसके साथ आपको बहुत सारे बीच में, क्योंकि ऐसे बंदे जिनके डॉक्यूमेंट्स में कुछ ना कुछ ग्लिच होते हैं वो करेक्ट कर सकते हैं और आपके साथ जुड़ सकते हैं। इसके बाद अगर आप देखोगे तो हमारा जो पहला राउंड अलॉटमेंट है या फिर फर्स्ट राउंड अलॉटमेंट जिसे कैप राउंड कहते हैं वो सत्ताईस को है। उसके बाद आपको अट्ठाईस और उनतीस आपको एक रिपोर्टिंग टाइम है, आपके साथ डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट्स करने होंगे आपको। उसके बाद सेकेंड राउंड भी आपको इकतीस को है। उसके बाद थर्ड राउंड है वो पाँच को है और पीरियड ऑफ रिपोर्टिंग उसका छः तक दिया है थर्ड राउंड का। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस साल हमें सिर्फ तीन ही राउंड है। वैसे तो 2018 और 19 में चार चार राउंड होते थे, लेकिन इस साल सिर्फ तीन ही राउंड हमें दिए गए हैं। तो इस पर भी आपको एक बहुत ध्यान रखना होगा कि आपको जो भी पिछले साल के जो preference भरते थे, अगर या फिर आपने रिपीट किया होगा तो आपको एक संभल के रहने की ज़रूरत है, क्योंकि इस साल में जैसे पिछले साल के जैसे चार राउंड नहीं है कि एक में नहीं मिला तो दूसरे में, दूसरा नहीं मिला तो तीसरे में, तीसरा नहीं मिला तो चौथे में। यहाँ पे दोस्तों सिर्फ हमें तीन राउंड है। फर्स्ट राउंड का तो वैसे भी कट ऑफ बहुत हाई जाने वाला है, लेकिन सेकेंड एंड थर्ड राउंड ही आपकी लास्ट उम्मीद बची है। तो इसके बाद अगर आप देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ का स्पॉट राउंड का भी दिया है, तो मैं उस पर भी स्पॉट राउंड अगर आपको पता नहीं है क्या है तो उसकी भी मैंने डिटेल इन्फॉर्मेशन वीडियो बनाया है, बहुत ही कमाल का वीडियो है, वो भी आप ज़रूर देख लेना। इसी के साथ अगर आप देखोगे तो आप मैं आपको ये इसका पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जहाँ से आप इजीली इसको डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं हमारे जो जिस वीडियो का मेन टॉपिक है, जिसके लिए आप मुझे कॉल मैसेज कर रहे थे कि सर preference के लिए कुछ बताओ, टिप्स एंड ट्रिक्स बताओ, क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए, वो सब बताओ। तो आज अभी हम देखने वाले हैं।
दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक वार्निंग दे सक देना चाहता हूँ कि ये जो वीडियो है ये सब मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे है, तो मैं आपको सिर्फ एक सजेशन कर रहा हूँ, एक आपको सिर्फ गाइडेंस कर रहा हूँ। तो इसका मतलब ये कतई नहीं कि आप जैसा मैं बोलता हूँ वैसा ही करना है। अगर कल को कुछ हो गया तो इसकी जिम्मेदारी या फिर इसकी जिम्मेदारी मेरी नहीं रहेंगी, क्योंकि इसके लिए आप खुद जिम्मेदार रहोगे। आप तो सिर्फ इस वीडियो के एक गाइडेंस बेसिस पे ही लेना और इसको जैसे कि आपका मतलब आपकी preference लिस्ट है उसमें आप जैसा चाहे इसको इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इसके हिसाब से जैसा मैंने बोला वैसे करना है तो करो या फिर मत करो। तो मैं ये पहले बता देना चाहता हूँ, अगर आगे जाके कुछ भी हुआ तो मैं इसमें के लिए जवाबदार नहीं रहूँगा।
तो गाइस हमारे यहाँ पे तो देख लिया हमारा इस नया स्केड्यूल क्या है, वो सब हमने जान लिया। अब देखते हैं हमारे preference कैसे भरने चाहिए, कैसे भरने चाहिए। इन शॉर्ट मैं बोलूँ तो जो हमारे पिछले साल का जो अगर मैं आपको साथ कुछ एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो मैंने बहुत सारे बंदों ने मुझे क्वेश्चन किया था कि सर हमारे जो preference है वो कब भरने पड़ते हैं, क्या उसके लिए अलग फॉर्म है। तो मैं आपको पिछले साल का बता रहा हूँ, फिर से बता रहा हूँ, मैं पिछले साल का बता रहा हूँ, क्योंकि इस साल का प्रोसेस क्या है मुझे पता नहीं और मैंने अब तक जाके देखा नहीं है। तो हम पिछले साल तो ऐसा होता था कि हमको जब फॉर्म भरते थे हम ऑनलाइन, तभी हमें सब preference डालने पड़ते थे, और उसी के साथ अगर आपने गलत preference भर दिया तो आपको वही जल्दी college मिल जाता है और फिर फ्रेश लोड होने के बाद भी वो फ्रीज हो जाता है और फिर आपको वही college लेना पड़ता है। तो वो preference कैसा भरना कब का वो हम देखने वाले हैं। तो उसके बाद आपको जो दूसरा क्वेश्चन है कि preference कब भरा जाता है वो तो मैंने बता दिया। उसके बाद है कि कौन से उसका जो सेटअप है वो कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपकी जो college का सेटअप होना चाहिए, जो आपके टॉप में जो पहले नंबर पे आप जो college डालोगे वह सेट college डालना जो आपको गवर्नमेंट है। मतलब अगर आपको समझो एम पी के भी अपना पी के वी का है, सॉरी पुणे का है, तो वो आप सबसे पहले डालना, उसके बाद गवर्नमेंट अकोला डाल सकते हैं। ये सिर्फ मेरी एक एग्जाम्पल लिस्ट है जो आप देख सकते हो, मतलब आप एक सोच सकते हो कि सबसे पहले आप गवर्नमेंट डालो पुणे का, उसके बाद अकोला का, उसके बाद परभनी का, मतलब उसके बाद आप नागपुर का डाल सकते हो। ये तो सिर्फ मेरी एक छोटी सी लिस्ट है, आप ये सब डाल सकते हो। तो सबसे पहले कहने की बात है तो आप सबसे पहले उस पर गवर्नमेंट college डाल देना। दोस्तों इसमें कोई ऐसा नहीं, दो राय नहीं कि अगर मुझे कम मार्क्स है, अगर मुझे साठ सत्तर है, अस्सी नब्बे है तो फिर मैं गवर्नमेंट डालता नहीं है फिर कुछ और, तो ऐसा मत करना। आपको बता नहीं सकते, मैंने पहले भी बहुत बार बताया कि जो प्रोसेस है बहुत ही लक फैक्टर पर भी चलती सकती है। तो फिर मैं आपको एक रिक्वेस्ट करता हूँ, एक सजेशन करता हूँ कि आप पहले जो कॉलेजेस है वो गवर्नमेंट डाल देना, क्योंकि अगर मैं बता दूँ तो लिस्ट के हिसाब से अगर आपका जो भी college टॉप में रहेंगे, मतलब अगर समझो आपके जो बॉटम के लिस्ट है वो वहाँ से नहीं चेक करते हुए ऊपर से चेक करते आते हुए कि आपको कौन सा आपको मतलब अच्छे से अच्छा college दे सकते हैं, ये आपके लिस्ट के हिसाब से आपको मिलता है। तो सपोज़ अगर आपने पहले नंबर पे डी ग्रेड डाल दिया तो आपको वहीं पे वो मिल जाएगा, और आपकी प्रोसेस में फिर अगर आप पहले नंबर पे ही अगर डी ग्रेड है तो आप वो प्रोसेस में आपको डी ग्रेड मिल जाएगा और आप वैसे ही प्रोसेस के बाहर हो जाओगे। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि सबसे पहले ऐसा college डालना जो कि टॉप पे एकदम अच्छा है, तो टॉप वाले जो भी गवर्नमेंट के college है वो डाल देना। उसके बाद फिर सारे वाले गवर्नमेंट डाल सकते हो अगर आपको जाने की तैयारी है इधर उधर आपके डिस्ट्रिक्ट या फिर आपके एरिया के रीजन के बाहर भी जाने की आपकी इच्छा है तो आप फिर उसके बाद सारे भी गवर्नमेंट डाल सकते हो। उसके बाद अगर फिर इसमें दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है कि अगर मुझे कम मार्क्स है तो मैं डालता नहीं गवर्नमेंट, तो ऐसा कुछ नहीं है। आइए पूरा फिर से कह रहा हूँ, लक फैक्टर पर भी डिपेंड होता है, तो आप एक बार चांस ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आपके जो ए ग्रेड के कॉलेजेस है जो आपके घर के पास में है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ए ग्रेड के college जो ही आपके घर के पास में अर्ध गिर्द में वो आप डाल सकते हो, आपके डिस्ट्रिक्ट में वो आप डाल सकते हो, क्योंकि अगर आप आपके होम टाउन के पास रहोगे तो आपके लिए भी बढ़िया रहेगा। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि जो ए ग्रेड के गवर्नमेंट के बाद आपको ए ग्रेड के आप डाल सकते हो। उसके बाद उसके बाद मतलब ए ग्रेड के जो आपके घर के पास में, उसके बाद आप गवर्नमेंट के ए सॉरी ए ग्रेड के प्राइवेट college ऐसे डाल सकते हो जो आपके घर के दूर भी है। तो ऐसे करके आपके जो टॉप के college है वो डाल सकोगे कि मतलब आपको टॉप के आपने गवर्नमेंट डाल दिए, उसके बाद सारे गवर्नमेंट डाल दिए, उसके बाद टॉप टॉप के प्राइवेट ए college डाल दिए जो आपके घर के पास है, उसके बाद गवर्नमेंट सॉरी प्राइवेट के ए ग्रेड भी डाल दिए जो आपके आसपास इर्द गिर्द एरिया में, उसके बाद दूर के भी आप ए ग्रेड डाल सकते हो। उस, उसी के साथ आप बी ग्रेड के भी डाल सकते हो जो आपके घर के पास में है। उसके बाद बी ग्रेड के ऐसे college जो आपके घर से थोड़ा सा दूर है, उसके बाद सी ग्रेड के जो आपके घर के पास में है, ऐसा मैं आपको बता सकता हूँ। इसके साथ आप ये मैं तो ये तो मेरी स्ट्रैटेजी थी जो मैंने फॉलो की थी पिछले साल। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि पिछले साल तो मैंने सिर्फ सात ही college डाले थे क्योंकि मुझे एक सौ आठ पॉइंट चार परसेंटाइल थे, तो मैं बहुत ही कॉन्फिडेंट श्योर था कि मुझे गवर्नमेंट मिलने वाला है, इसलिए मैंने सिर्फ टॉप के साथ जो गवर्नमेंट college थे वो डाल दिए थे और मुझे मिल भी गए।
तो अगर आपको भी अच्छे मार्क्स हो, जैसे कि अगर अच्छे मार्क्स का हिसाब से ऐसा नहीं है कि आपको नब्बे अस्सी है या फिर अस्सी सौ के पास भी है और आप कह रहे हैं कि मैं ओपन ओबीसी से हूँ और मैं तो सिर्फ गवर्नमेंट डालूंगा, तो आप भटकोगे, ये हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। क्योंकि इस साल का कट ऑफ जो है वो ऑब्वियस की बात है हाई ही जाने वाला है, क्योंकि पिछले साल तो भी थोड़े से बाढ़ जैसी स्थिति थी बहुत सारे रीजन में, तो उसकी वजह से बच्चों ने admission नहीं ले पाए कुछ कुछ college में और जिसकी वजह से उनका कट ऑफ थोड़ा नीचे आ गया। लेकिन इस साल तो बहुत सब कुछ ठीक है, अपना एटमॉस्फेयर भी ठीक है, भले कोरोना का डर है लेकिन admission के लिए तो बच्चे ज़रूर जाएंगे अगर उनको गवर्नमेंट मिला तो। तो मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि पहले टॉप के गवर्नमेंट डाल देना, उसके बाद ऐसे गवर्नमेंट डालना जो आपके घर के पास में, उसमें उसके बाद सारे गवर्नमेंट डाल देना, उसके बाद ए ग्रेड के जो आपके घर के पास में, इसके बाद ए ग्रेड के सारे। तो ये ऐसा आप करके जा सकते हो। तो ये तो थी दोस्तों एक छोटी सी स्ट्रैटेजी। इसके बाद अगर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपकी जो preference है वही डालना जो आपको चाहिए। मतलब अगर कोई कोई बंदे ऐसे रहते हैं जिनको सिर्फ एग्री करनी रहती है लेकिन वो बीटेक के डाल देते हैं, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के डाल देते हैं, फॉरेस्ट्री डाल देते हैं, हॉर्टी डाल देते हैं और फिर मिलने के बाद रोते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि ये बिल्कुल मत करें। आपके जो नेट कैफ़े वाले भैया है या फिर अंकल है वो भी आपको इंसिस्ट बहुत करेंगे कि डालना कुछ नहीं होता, देख लेंगे, बीटेक का डाल, ये डाल, वो डाल, तो मत करना। और वो कितने भी लाख का कोशिश करें लेकिन आप डालना मत, आप सिर्फ वही डालना जो आपको चाहिए। अगर आपको जेन्युइनली फॉरेस्ट्री, हॉर्टी या फिर बीटेक चाहिए तो वही डालना। अगर आपको उनके में से कोई भी college की इच्छा नहीं है तो प्लीज़ उसको डाल के आपकी जो एक प्लेस है preference की वो ख़राब मत करना है। भले आपको कोई कितना भी इंसिस्ट करे, आप आपके जो निर्णय है उस पर अड़े रहना। तो मतलब मैं कहना ये चाहता हूँ कि कैसे बच्चे बाद में डाल देते हैं बीटेक बीटेक और उनको नहीं चाहिए होता तो फिर वो कैसे उसमें बाहर निकल जाते हैं। उसकी वजह से उनको बहुत बार दिक्कतें का प्रॉब्लम सॉल्व करनी पड़ती है। क्योंकि आपकी एक आपके जैसा पता है इस साल हमारे पास सिर्फ तीन ही कैप राउंड है, तो आपको ऐसा preference डालना है जो कि एकदम वन शॉट किल हो। उसके बाद अगर आप हाँ हाँ मैं बताऊँ तो फिर से हाँ एक और एक इम्पॉर्टेंट बात है, तो ऐसे college बिल्कुल मत डालना कि जो आ, मतलब थोड़े से ग्रेड कम हो या फिर क्या है। जैसे मैंने आपको कहा था कि टॉप में तो गवर्नमेंट ही जानी चाहिए, तो आप आँख बंद करके गवर्नमेंट डाल सकते हो। लेकिन उसके बाद अगर आप बोलोगे कि आपने गवर्नमेंट के बाद डायरेक्ट डी ग्रेड का डाल दिया तो आप वहीं पर फंस जाओगे। क्योंकि अगर लिस्ट में से आपको अगर ऑटो चेक करते करते मशीन, अगर अब हमारा कंप्यूटर है जो आपको ऑटो चेक करते करते आ रहा है कि आपके हिसाब से ये ठीक है क्या, वो ठीक है क्या, ये ठीक है क्या, वो ठीक है, और उसको अगर डी ग्रेड का college उसने पकड़ लिया गवर्नमेंट के बाद, तो सीधा आपको डी ग्रेड का college देंगे और आपको वही लेना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप देखोगे तो डी ग्रेड के नीचे तो नहीं जा पाएगा, लेकिन अगर आपने उसी को मतलब वही अगर आपको पहले राउंड में मिल गया तो आपको पता है दूसरे राउंड में तो आपको गवर्नमेंट मिलने वाला नहीं है और वो डी ग्रेड के नीचे जाएगा नहीं, तो आप वहाँ पे अटक सकते हो। तो फिर से मैं कह रहा हूँ college preference भरते हुए बहुत ज़्यादा आप सतर्क रहिए, सावधान रहिए कि ऐसे college डालना जो आपको चाहिए सक्सेस, मतलब आप जाने की तैयारी हो, जैसे ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स या फिर ऐसे कोर्स भी डालना जो आपके मतलब करना चाहते हो, जैसे कि एग्री हो गया, एग्री करना है तो एग्री डालो, उसके बाद फॉरेस्ट्री करना है तो फॉरेस्ट्री भी डालो, अगर हॉर्टी की आपकी तैयारी हो तो हॉर्टी भी डालो, और बीटेक की तैयारी हो तो ही डालना, नहीं तो ऐसे फालतू के वो लिस्ट से भरने की चांसेस मत करो कि बस मुझे भरनी है, अच्छी दिखनी चाहिए, बहुत सारे college लिख रहे हैं मतलब मिल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद अगर बहुत सारे बंदों का मैसेज आता है कि सर कितने अपन डाल सकते हैं college, तो ऐसा कुछ नहीं है, उसके आप बहुत सारे college डाल सकते हो, लगे तो सारे शायद सारे भी डाल सकते हो, ऐसा मुझे मैंने तो कभी देखा नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो सारे के सारे भी college डाल दे डाल देते हैं, तो आप भी शायद वो कर सकते हो। उसके साथ मैं फिर से बता दूँ, ये बहुत ज़्यादा लक फैक्टर पे भी डिपेंड है। मैंने ऐसे कम मार्क्स वाले भी बच्चों को देखा है कि उनको अच्छे से अच्छा college मिलता है। उसके बाद आता है एक बहुत सारे बंदे सोचते कि हम स्पॉट राउंड के लिए रुक जाएंगे, लेकिन मैं बता दूं स्पॉट राउंड इतना ईजी नहीं है जितना आप सोचते हो कि, कि बहुत ही ईजिली हमको कोई भी college मिल जाएगा, गवर्नमेंट मिल जाएगा स्पॉट राउंड में, तो उसको मिला तो हमको मिल जाएगा। तो इसकी बहुत कम चांसेस रहते हैं, क्योंकि स्पॉट राउंड में इस साल मुझे नहीं लगता कि कोई ज़्यादा जगह बच जाएंगे, क्योंकि तीन ही राउंड है और बच्चे पहले प्रेशर में रहे बहुत सारे कि कोरोना की वजह से admission बहुत लेट हुई। तो मेरा सजेशन है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर college मिल जाए अच्छा से अच्छा तो आप ले लेना, क्योंकि स्पॉट राउंड के लिए अगर आप रुके तो आप फंस सकते हो और आपका एक साल भी बर्बाद हो सकता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आपको बहुत कमाल का अच्छा कुछ धमाकेदार लगा होगा। इस वीडियो में मैंने बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स कवर करने की कोशिश की है जो आपके इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। दोस्तों ये जो वीडियो था ये पूरा ही मेरे एक्सपीरियंस, पर्सनल एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। इसमें आपको कोई अगर आपकी विशेष टिप्पणी हो या फिर कुछ आपको इस पर कमेंट करना हो या फिर इसको कुछ अपोज करना हो तो आप फ्रीली हमारे कमेंट सेक्शन में कर सकते हो, या फिर कुछ सजेशन भी देना है तो वो भी दे सकते हो। तो मैं आशा करता हूँ कि आज को आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। इस साथ आप इसे लाइक ज़रूर करना, पसंद आए या ना आए लाइक कर दो भाई, वो बहुत मेहनत लगती है आपके सबके लिए वीडियो बनाने में। उसके साथ अगर आप इस वीडियो को आपके दोस्तों में शेयर करते हो तो मुझे बहुत बड़ी खुशी होगी। हमारा इसके साथ आपका यूट्यूब चैनल के जो सब्सक्राइब करना तो मत भूलना, उसके साथ हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, till then good day, good bye.